वीडियो को अभी लाइक कर दीजे और लेटेस्ट टेखनालोजी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजे रवी ब्लॉक्स्टेक चानल को और दबाई ये बेल आइकन ओटसब गाइस मेरा नाम रवी शंकर है और सौत है आपका मेंच चानल रवी ब्लॉक्स टैक में तो दोस्तो एक छोटा सा अपडेट है नोकिया और ओपो के तरफ से तो दोस्तों नोकिया ने सूख कर दिया है मतब लीगल एक्षिन दिया है ओपो के तरफ से I mean OPPO के against जरसल दोस्तों ऐसा scene ऐसा हुआ था कि OPPO और Nokia के बीच एक sign हुआ था agreement 2018 में जो की OPPO ने break कर दिया है तो इसलिए दोस्तों Nokia ने OPPO के उपर एक patent infringement का lawsuit order कर दिया मतलब case उसके against case file कर दिया है जो की एक बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों अब Nokia को I mean OPPO को obviously बहुत ही बड़ी-बड़ी penatties देना पड़ेगा Nokia को कि उन लोगों ने ऐसा lawsuit मतलब इस agreement को break क्यों किया और इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आप लोगों अगर Nokia के phone या फिर OPPO के phone यूज कर रहे है तो आप लोगों को कोई problem face करना पड़ेगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है डरों मत OPPO बहुत बड़ा company है वो आधाम सी ये penattie को गिता पेक कर ही सकता है उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है और ऐसा नहीं है कि OPPO अब इसके वज़े से बंद करतेगा कमी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बहुत लोग डर रहे है कि OPPO के जो लोग यूसर है उन लोगों को डर लग रहा है कि कुछ एफेक्ट तो नहीं होगा तो मैं बतातू कुछ भी डरने की बात नहीं है आप देखते हैं कि क्या नेकल किया था रिजल्ट और यहीं एक चोटा सा अपडेट था इसे लॉट्स के बारे में मतलब рай कुछ कशिंट च्वल में को के डिक रहा है जरू करता हूं और शइयर कर एस वीडियो को सभी के साथ और चैनल के अधा हो तो चैनल के सब्सक्राइब टिंग को दिबाखे तो डोड़ना क्योंकि मैं से इन लेटीस टेक अपडेट्स इन डीटेल डीली लाता रहता हूं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं चाहोगे मिस्करना हो दोस्टों लोग बहु